दोस्तों अगर आप चाहते हो कुछ दिनों के लिए आपके facebook account को एक deactivate करने के लिए, मतलब कि डिलीट कर देने के लिए, जैसे एक सेटिंग है डीएक्टिवेटिंग और डिलीटिंग योर facebook account, जैसे कि deactivating your account is temporary. अगर आप चाहते हो कुछ दिन, मतलब कि 10 दिन के लिए या 15 दिन के लिए या एक महीने के लिए आपका facebook account को दूसरे से छुपा के रखने के लिए और, और डिलीट कर देने के लिए, मतलब कि सिर्फ एक महीने के लिए, तो सिर्फ एक महीने के लिए डिलीट होगा, उसके बाद फिर से आपका Facebook में आपका अकाउंट फिर से दोबारा आ जाएगा। तो ये कैसे कर सकते हो, आपके facebook account को टेम्पररी डिलीट कैसे कर सकते हो, इस वीडियो में बताऊंगा कौन सा सेटिंग है, कैसे करना है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो आपको इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और उसके साथ साथ वीडियो जो देख रहे हो कमेंट बॉक्स में, यहाँ पे आपको एक कमेंट कर देना है Facebook temporary, Facebook temporary account, उसके बाद लिख देना है delete, Facebook temporary account delete. ये एक कमेंट आपको ज़रूर करना है। जैसे कमेंट कर दो कमेंट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो facebook account है ना, आपको Facebook में चले जाना है। Facebook में चले जाने के बाद सिंपली जो आपका Facebook प्रोफाइल है, प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। उसके बाद सेटिंग मिलेगा, आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे सेटिंग पे क्लिक कर दोगे तो नया अपडेट आ गया, तो सबसे पहले आपके Facebook ऐप को अपडेट कर लेना है। उसके बाद मीटा अकाउंट सेंटर, इसमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे इसमें क्लिक कर दोगे, इसमें क्लिक कर देने के साथ साथ दोस्तों आपके सामने इस तरफ से आते हैं। उसके बाद देख रहे हो personal details, password and security. तो आपको करना क्या होगा, ये जो पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन देख रहे हो, पर्सनल डिटेल्स में क्लिक कर देना होगा। उसके साथ साथ नीचे देख रहे हो अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, इसमें आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद देख रहे हो डिलीटेशन और डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन, तो आपको इसमें क्लिक कर देना होगा। इसमें क्लिक कर देने के बाद आपका जो होती है, ऐसे अगर Instagram के साथ लॉगिन है तो Instagram रहेगा, तो आपको करना क्या होगा, जहां एफ बी मतलब Facebook लिखा रहेगा उसमें आपको क्लिक कर देना होगा। इसमें क्लिक कर देने के साथ साथ डीएक्टिवेटिंग और डिलीटिंग योर facebook account, तो आपको ये पहला आ जाएगा deactivating your account is temporary. तो अगर कुछ दिन के लिए, कुछ महीने के लिए डिलीट करना चाहते हो तो इसमें कंटिन्यू कर देना होगा। कंटिन्यू कर देने के बाद डीएक्टिवेटिंग योर, अगर आप में उसमें पेज है तो उसको भी आपको कंटिन्यू कर देना है। और कर देने के साथ साथ यहाँ पे अभी आपका जो Facebook है, आपका Facebook का पासवर्ड यहाँ पे दे देना है। पासवर्ड दे देने के बाद ही कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आपका facebook account कुछ महीनों के लिए या कुछ दिन के लिए डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो दोस्तों आप जो है जैसे पासवर्ड डाल दोगे तो deactivating your Facebook account this is temporary, जो कि इस तरफ से आएगा। तो आपको करना क्या होगा, जैसे कि आपको कुछ महीने के लिए या कुछ दिन के लिए डिलीट करने के लिए this is temporary I will back, इसमें आपको क्लिक कर देना है। कर देने के बाद कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू कर देना, taking a break from Facebook इस तरफ से देख रहे हो तो यहाँ पे कितने दिन के लिए आप बैक, अ, मतलब, अ, कि ये डीएक्टिवेट करना चाहते हो, जैसे कि सेवन डेज आते हैं, टू डेज आते हैं, तो इस तरफ से डोंट यहाँ पे देख सकते हो, तो यह वन डे एक दिन के लिए, तो मैं चाहता हूँ सात दिन के लिए मेरा facebook account deactivate रहे, तो मैं कंटिन्यू करता हूँ। कंटिन्यू कर देने के बाद जैसे ही कंटिन्यू कर दिया तो कॉन्फर्म टेम्पररी और डीएक्टिवेशन, उसके बाद देख सकते हो जो कि डीएक्टिवेट माई अकाउंट, तो इस तरफ से आपको डीएक्टिवेट माई अकाउंट पे क्लिक कर देना है। इसमें जैसे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि इस तरह से पासवर्ड आ जाएगा, उसके बाद आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। जैसे कि मैंने सात दिन के लिए डीएक्टिवेट किया तो आपका भी अकाउंट जितने दिन के लिए डीएक्टिवेट करोगे उतने दिन के लिए आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा।